दिली के कालंदी कुंच से अब बड़ी जानकारी आपको दे देते हैं कालंदी कुंच से फरिदाबाद और जैदपुर की तरफ जाने वाला रास्ता अभी भी शाहिन बाग के आंदोलन की वज़े से बंद है हाला कि कुछ देर के लिए वो रास्ता खुला जरूर था लेगे जब वो वापस से बंद कर दिया गया है जैजरिया हमारे समवाताता पूजा राठो शर्माने शाहिन बाग की वज़े से उसके आसपास के जिंचिन रोड को ब्लॉक किया गया था हालांकि सुभा खबर ये आई कि एक जो रास्ता है वो खोल दिया गया है और वो रास्ता है नौईडा से फरिदाबाद जाने वारे लोगों के लिए नौईडा से बदरपूर जाने वार बरकरार है सिर्फ दुपहिया वाहन गी यहां से निकल पा रहे हैं लेकिन अभी भी जो गाडिया है वो वापस यहीं से घूम कर आश्रम से होते हुए जाएगी यानि जो सफर है वो अभी भी लंबा है सफर जो है वो अभी भी जो है काफी परिशानी भरा रहा है तो है कि this has been opened now and हम बड़े खुश हो के चलो ठीका यह तीन-तिन गंटे लग रहे हम जल्दी पहुंच जाएंगे हमें फृदाबा जाना है बट यहां पर यह बंद है फिर से कोई बताने को रेडी नहीं है क्यों क्या रीजन है कुछ पता नहीं है इसको यहां पर जितने भी पॉल सदिकारी उनका यह कहना है कि अगर यहां हम रास्ता खोल भी देंगे तो आप पुलिया के पास पास जाएंगे चोटा रास्ता है लेकिन दीरे देरे अभी खाली है ना क्योंकि वहां से कोई बाद नहीं होती हो जाएगा जिसकी वैसे एटलिस कुछ लोग तो निकलेंगा यहां से हमें 45 मिट्स में फरीदाबाद पहुंच जाते थे हम मैं गीदा कलोनी में रहता हूं और फरीदाबाद जाता हूं पंतालिस से पचास मिनट मुझे लगते हैं और शाम में शाम में भी ऑल्मस्स यही टाइम था कि हम इधर से आते थे और 15-20 मिट उपर नीच होता ह पांच बेश से लेकर आठ बेश तक हम जाम में फस रहे हैं चार-चर गंटे जाम हैं अगर इस रूट से हम आएंगे तो हमारा अल्मस्स बाट टाइम बसते हैं बाट टाइम बसते हैं दो शे लाइगंटे से बिंग कर रहे थे हम आपको लगता है कि जितने भी रोड पॉलेकर में देख के लिए क्लियर यहां से सीधा जाकर लेफ्ट चले जाएंगे तो शाहिनबाक की तरफ नहीं जाना किसने भी तो भी रस्ता खोला जा सकता कि तो तो ड्ली तो धोड़ी से मुट कर देना अब यहां के दुबारा वापीस जाना इस अल्रेडी वो बहुत देरी से अपनी मंजिल तक पहुँच रहे हैं दो ढ़ाई घंटे की देरी से पहुँच रहे हैं और आज इस तरह का मिस कम्यूनिकेशन हुआ है और जो भी ये खबर फैली है उसके चलते जो लोग इस रास्ते पर आ गए थे अब वापस उन्हें घूम कर और ज्यादा वक्त लगा कर अपनी मंजिल तक पहुचना पड़ेगा तो परिशानी बरकरार है वो परिशानी यहां के लोगों के चहरे पर दिख भी रही है लेकिन फिलहाल खबर यही है कि कोई रास्ता नहीं खोला गया है जो रोड ब्लॉक थे शाहिनबाग के आसपास वो आज भी ब्लॉक है कैमरमेन ललित के साथ पूचा राठोर शर्माट ओर लियोस दिली